हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम है रोबिन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin fashion designer में। दोस्तों, आजकल एक ड्रेस बड़ी ही ट्रेंडिंग में चल रही है जिसे हम बोलते हैं frock सूट। तो दोस्तों, ये जो ट्रेंडिंग ड्रेस है ये एक मल्टीपर्पज़ ड्रेस होती है और इसे आप लेगी, पैंट या फिर प्लाजो किसी के साथ भी इसको आप आसानी से वेयर कर सकते हो। तो दोस्तों, ये जो ड्रेस है किस तरीके से बनाई जाती है मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरी वाइफ है और मेरी वाइफ ने पहना हुआ है दोस्तों, ये देखिए एक frock सूट। इस तरह के जो, हालांकि ये रेडीमेड एक frock सूट है, इसकी प्रॉपर फिटिंग नहीं है क्योंकि देखिए तीरा भी काफ़ी शॉर्ट है, गला भी बहुत शॉर्ट है इसका। तो दोस्तों, जब भी आपने इस तरह का कभी frock सूट बनाना हो तो उसका जो मेजरमेंट है किस तरीके से लिया जाता है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, आपको इसमें एक चीज़ दिख रही होगी, ये देखिए ये है प्लेट्स, जो गैदर्स भी हैं इसकी छोटी छोटी। ये जो इसके लिए दोस्तों आपको चोली का नाप लेना होता है कि चोली की लंबाई कितनी रखनी है। ये जो चोली की इनकी दोस्तों जो लंबाई है देखिए, हालांकि जो इन्होंने पहना हुआ है साढ़े तेरह इंच है और थोड़ी सी ऊपर भी है, परंतु जो जनरली साइज़ होता है चोली का वो हम रखते हैं चौदह या फिर साढ़े चौदह इंच तैयार। और बाकी इसका जो फिक्स मेजरमेंट नहीं होता, ये हर किसी की अकॉर्ड लंबाई के अकॉर्डिंग होता है। मान लीजिए किसी का धड़ लंबा है तो आप इसको पंद्रह इंच भी रख सकते हो। तो दोस्तों, चोली का नाप लेने के बाद मैं आपको बताऊँ क्या इसकी लंबाई रखनी है। देखिए इनकी जो लंबाई है, ये जो पहना हुआ है इसकी लंबाई आ रही है फोर्टी नाइन। तो दोस्तों, ज़रूरी नहीं लंबाई इतनी रखनी है, किसी को अगर शॉर्ट पसंद है तो वो शॉर्ट भी पहन सकता है, जैसे चालीस, इकतालीस, बयालीस जितनी भी रखनी हो। तो हम जो उसकी लंबाई रखेंगे फोर्टी नाइन ही रखेंगे। तो दोस्तों, लंबाई का नाप लेने के बाद अब आपको नाप लेना है इस तरह से चेस्ट का। ये देखिए चेस्ट का नाप हमेशा दो जगह से लिया जाता है। देखिए जैसे ये देखिए, ये तो हो गया इनका अपर चेस्ट, ये है पैंतीस, और इसके बाद जो है लोअर चेस्ट वो है चौंतीस इंच। कमर है दोस्तों तीस, बाजू की जो लंबाई है पंद्रह इंच है और बाजू के आगे से जो गोलाई है वो ग्यारह है और इनका जो बाइसेप्स है वो है तेरह इंच। इसके बाद दोस्तों जो नाप लेना है वो लेना है हमने शोल्डर का। ये देखिए शोल्डर का जो नाप है इनका वो है पंद्रह इंच। अगर आपको कॉलर वाला गला बनाना हो तो इतना ही ये कटता है। अगर आपको गला पीछे से डीप करना हो, जैसे ये गला छोटा है अगर डीप करना है तो किस तरह से कटिंग होगी वो सारी डिटेल्स मैं आपको बता दूंगा। इनका जो पीछे से गला रखेंगे हम वो रखेंगे छः इंच। तो दोस्तों ये तो था मेजरमेंट लेने का फार्मूला। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से इसकी कटिंग होती है और कितना इसमें कपड़ा यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरे पास एक कपड़ा है और ये जो टोटल कपड़ा है दोस्तों मेरे पास साढ़े तीन मीटर है। एक्चुअली ये कपड़ा मैं ज़्यादा इसलिए लेके आया था, मान लीजिए अगर किसी हेल्दी लेडीज़ का आपको बनाना है तो साढ़े तीन मीटर कपड़े में आसानी से इस तरह से frock सूट बन जाता है। और अगर किसी मीडियम साइज़ की लेडीज़ का बनाना है, जैसे मेरी वाइफ का जो मैंने मेजरमेंट अभी आपको लेके बताया है ये मीडियम साइज़ का था, तो इस तरह की मीडियम साइज़ के लिए ढाई से पौने तीन मीटर कपड़ा बिल्कुल सफिशिएंट रहता है। तो दोस्तों अब मैं आपको बता दूँ किस तरह से आपको इसकी कटिंग करनी है। ये देखिए दोस्तों, इस कपड़े को जैसे आप देख रहे होगे ये इसका सीधा वाला हिस्सा है। हम सबसे पहले कर लेंगे इसको इस तरह से उल्टा।
कपड़े को उल्टा करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको जो नाप लेना है वो आपको लेना है इसका, हम लेंगे चोली का। सबसे पहले हम इसकी चोली निकालेंगे। तो चोली के दोस्तों इस तरह से कपड़े को डबल कर लें, जैसे कि इस कपड़े को मैंने डबल कर लिया है। अगर किसी हेल्दी लेडीज़ का आप बना रहे हो, इस तरह डबल करने से अगर उसका साइज़ नहीं निकल रहा तो आपको करना क्या है, इस कपड़े को इस तरह से डबल करना है। इस तरह से इसकी चोली निकलती है, इसलिए इसमें कपड़ा ज़्यादा भी लग जाता है, परंतु इसका जो अर्ज है काफ़ी ठीक ठाक है, मीडियम साइज़ का अर्ज होता है दोस्तों। तो ये देखिए डबल कपड़ा है, इस डबल को हम इस तरह से बिछा लेंगे, जैसे कि मैंने इसको बिछा लिया है। अब इसको इस तरह से दोस्तों बिछाने के बाद सबसे पहले हम जो निशान लगाएंगे, एक बिल्कुल सीधा निशान लगाएंगे नीचे इस तरह से, ताकि जो छोटा बड़ा कपड़ा ये इक्वल हो जाए। इस तरह से एक मैंने निशान लगा लिया है। अब दोस्तों चोली की जो भी लंबाई रखनी है, चोली की लंबाई रखनी है दोस्तों हमने तैयार साढ़े चौदह इंच। तो ये देखिए ये साढ़े चौदह चोली की लंबाई हो गई और आधा इंच इसमें ऊपर मार्जिन भी चला जाएगा। तो इस तरह से आपको एक सीधा निशान यहाँ पर लगाना है और इस तरह से दोस्तों इसको आप कर लें अलग। इसको अलग करने के बाद दोस्तों अब सबसे पहले हम चोली की जो है कटिंग करते हैं, किस तरह से चोली की कटिंग होगी। तो चोली की कटिंग के लिए दोस्तों सबसे पहले इन कपड़ों को आप बीच में से अलग कर लें और अलग करने के बाद ये देखिए ये दो पार्ट्स हैं, ये तो हम पीछे वाला हिस्सा इसका रख लेते हैं, जिस तरह से ये मैंने रख लिया है, और यह है इसका आगे का पार्ट्स। अब फ्रेंड्स जो पीछे वाला हिस्सा है उसके ऊपर आगे वाले को हमने इस तरह से रखना है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कपड़ा मैंने बिछा लिया, ये पीछे वाला कपड़ा है, इसको मैंने आधा इंच पीछे से बढ़ा रखा है, क्योंकि ये एक फार्मूला होता है जब भी आपने सूट ब्लाउज की किसी की भी कटिंग करनी है पीछे के हिस्से को आपको आधा इंच बड़ा ही रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस जगह से लेना है छः इंच। ये छः इंच मैंने क्यों लिया है, इसके लिए फुल डिटेल के लिए आपको एक video link में डाल दूंगा, जिससे आपको पता लग जाएगा किस तरह के गले के लिए कितना तीरा लेना होता है। जनरली इस जगह से अगर आप पीछे से अगर आप थोड़ा डीप पहन रहे हो तो आपको छः इंच ही रखना होता है और छः इंच इधर से रखना है और साढ़े छः इंच आपको इधर से रखना है, यानी कि armhole की जब भी कटिंग करनी है आपको आधा इंच बढ़ाकर ही इधर से करना है। इसके बाद दोस्तों आपको नाप लगाना है इसके इस जगह से, वो लेना है आपको, अ, अपर ब्रेस्ट का। अपर ब्रेस्ट थी दोस्तों पैंतीस, पैंतीस में तीन इंच ऐड करेंगे, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, और अड़तीस का जो चौथा हिस्सा बनेगा वो बनेगा साढ़े नौ। ये साढ़े नौ पर मैंने निशान लगा दिया है। उसके बाद दोस्तों कमर के लिए आपको इस जगह से निशान लगाना है। कमर थी तीस और तीस में तीन इंच ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा तैंतीस इंच, तो तैंतीस का चौथा ही बनेगा सवा आठ। ये देखिए दोस्तों, अब आपको इन दोनों निशानों को आपस में मिला लेना है इस तरीके से।
और जो लोअर ब्रेस्ट थी, लोअर ब्रेस्ट का निशान यहाँ लगेगा। लोअर ब्रेस्ट थी दोस्तों चौंतीस, चौंतीस और तीन होते हैं सैंतीस, सैंतीस का चौथा ये बनता है सवा नौ। तो इस निशान को इसमें मिला लेना है। अब फ्रेंड्स इस जगह से आपको एक निशान लगाना है एरो का, और इस जगह से कर लेनी है इसकी गोलाई। ये जो गोलाई का जो मार्क होता है दोस्तों, इस जगह से कम से कम हमें डेढ़ इंच रखना होता है। तो दोस्तों इस तरह से अब हम इसकी करेंगे कटिंग। लंबाई टोटल चाहिए हमें तैयार चौदह इंच। ये देखिए इस जगह से हमें आधा इंच ऊपर से ये निकालते हुए ये देखिए साढ़े चौदह पे हम इसकी कटिंग कर लेंगे और इसके बिल्कुल सेंटर में लगेंगे इस तरह से कट। दोस्तों हालांकि मैंने आपको रफली जल्दी जल्दी में बता दिया है किस तरह से मैंने मार्किंग वगैरह करी है। अगर आपको फुल डिटेल देखनी हो कि लेडीज सूट की या किस तरह से कटिंग की जाती है, उसके लिए मैं video link डाल दूंगा, जिसमें आपको बारीकी से समझ में आ जाएगा किस तरह से हम कटिंग करते हैं, किस तरह से losing दी जाती है। तो दोस्तों आगे पीछे हिस्सा काटने के बाद जो आगे वाले हिस्से को उठाना है इस तरह से, और आपको इसमें इस तरह से थोड़ा सा armhole की cutting करनी है। तो दोस्तों ये तो था हमारा आगे और पीछे का हिस्सा। अब मैं पीछे का जो गला है उसका छः इंच रखना है हमने। तो इस तरह से दोस्तों आधा इंच तो सिलाई में चला जाएगा पीछे, तो छः इंच पे आप निशान लगाएं। वो गले की जो चौड़ाई मैं ढाई इंच रख रहा हूँ और गोल गला बनेगा इसमें। इस आसानी से इस तरह से इसकी कटिंग कर लें। तो दोस्तों चोली जो है हमने काट ली है। अब चोली की कटिंग के बाद दोस्तों अब मैं आपको काटूंगा इसकी बाजू। ये देखिए हमारे पास जो कपड़ा बचा है, बाजू काटना बिल्कुल आसान है। इस कपड़े को डबल है ये, आपको इस तरह से इसको फोल्ड फोल्ड कर लेना है। एक सीधा निशान लगाना है आपको इस तरीके से। बाजू की जो तैयार लंबाई है दोस्तों वो है पंद्रह इंच। तो इस जगह से आप आधा इंच छोड़ दें क्योंकि आधा इंच सिलाई में चला जाएगा। तो पंद्रह इंच आपको इस जगह से लेना है। ये पंद्रह इंच पे निशान लगा दिया है। इसके अलावा आगे से बाजू फोल्ड होगी, एक इंच डेढ़ इंच आप एक्स्ट्रा रख सकते हो, जैसे ये मैंने रखा है। बाजू के आगे से गोलाई दोस्तों ग्यारह इंच और बाजू का जो बाई चेस्ट का नाप था वो था तेरह इंच। इस जगह से दोस्तों आपको तीन इंच कम करना है और ये जो तीन इंच कम करा है मैंने, इसको इसमें इस तरह से ला के आपको मिला देना है। अब ये जो मैंने निशान लगाए हैं, इन निशानों को आपस में मिलाएं। और बिल्कुल आसान तरीके से बाजू आपकी कट जाएगी।
इतना करने के बाद दोस्तों अब जो मेन चीज़ होती है वो होती है armhole किस तरीके से फिक्स इसका है। हालांकि मैंने इसका भी वीडियो बना रखा है, बिल्कुल आसान है। ये देखिए आपको इस तरह से इसको रखना है और आप ये देख लीजिए ये जो सिलाई किस जगह इसकी आएगी, ये जो फिक्स सिलाई दोस्तों इसकी इस जगह पर आएगी, ये देखिए। तो आपको करना क्या है, इस तरह से ये जो है निशान को इसमें मिला लेना है, यानी कि ये हमारी बाई चेस्ट का नाप भी कवर हो जाएगा और जो हमारी फिक्स सिलाई इस जगह पर आएगी तो आपको इस जगह से एक्स्ट्रा रखते हुए कटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों आसान तरीके से ये आपकी बाजू निकल सकती है, आपको armhole की बिल्कुल भी समस्या नहीं आएगी कि किस तरीके से बाजू का armhole निकालें। इस बाजू की armhole निकालने का भी एक स्पेशल मैंने वीडियो बना रखा है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों जिस तरह से आगे वाले पार्ट में मैंने कटिंग करी थी, इसी तरह से बाजू में भी आपको हल्की हल्की कटिंग करनी है। तो दोस्तों बाजू और चोली कट चुकी है। अब जो इसका है नीचे का जो घेर वाला पार्ट है वो किस तरह से कटेगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स चोली और बाजू की कटिंग करने के बाद ये देखिए मेरे पास ये टोटल ये कपड़ा बचा है। हालांकि इस कपड़े को मैंने इस तरह से डबल कर रखा है, आपको भी इसी तरह से इस कपड़े को डबल करके बिछा लेना है, जैसे कि मैंने इसको सेट कर दिया है। कपड़े को दोस्तों इस तरह से सेट कर लेने के बाद आपको करना क्या है, बिल्कुल आसान तरीका है दोस्तों। ये देखिए ये आपकी चोली है, आपको पता है कि इस चोली को हमने इस कपड़े के साथ अटैच करना है। तो ये देखिए आधा आधा इंच तो इसके अंदर मार्जिन चला जाएगा, आधा इंच चोली में चला जाएगा और आधा इंच आपका इसमें चला जाएगा। अब आपको इस जगह से लंबाई नापनी है, जो भी आपको तैयार लंबाई चाहिए। देखिए यहाँ से दोस्तों इतना छोड़ते हुए आपको ये देखिए इसको आप इंच टेप को नीचे ले जाएं इस तरीके से, और जो भी आपको लंबाई रखनी है ये देखिए इसको कपड़े को आगे से तरफ सरकाएं। आपको लंबाई रखनी है टोटल 49, ये देखिए 49 पे निशान लगाना है और नीचे से एक डेढ़ इंच फोल्ड करने के लिए आपको एक्स्ट्रा लेना है, यानी टोटल हमें जो लंबाई का नाप है इस तरीके से निकाल लेना है और इस तरह से एक सीधा निशान लगाकर आपको इस पर कटिंग कर लेनी है। और दोस्तों ये आगे पीछे का जो हमारा घेरे वाला पार्ट्स है वो है, आपको बिल्कुल सेंटर में इसमें भी एक कट लगा लेना है इस तरह से, क्योंकि ये जो सारा का सारा हिस्सा है दोस्तों ये कपड़े वाला, ये सारा का सारा इसमें चुनट इस तरीके से आएंगी, चोली में अटैच होंगी। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ जो टोटल मेरे पास कपड़ा एक्स्ट्रा जो बच गया है, तो जो मेरे पास एक्स्ट्रा कपड़ा जो भी बचा है दोस्तों ये बचा है। मेरे पास साढ़े तीन मीटर कपड़ा था और उसमें से दोस्तों ये कपड़ा हमारा बच चुका है। ये लगभग ये लगभग दोस्तों पचहत्तर सेंटीमीटर कपड़ा बच चुका है, यानी कि ढाई से पौने तीन मीटर कपड़ा हमने इसमें यूज़ कर लिया है। अब दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से मैंने आपको इसकी कटिंग बता दी है frock वाले कुर्ते की। अब मैं आपको बताऊंगा किस तरह से इसकी सिलाई होती है। तो दोस्तों सूट बनाते समय सबसे पहले आपको याद रखना है, सबसे पहले हम इसकी जो चोली उसको अटैच करेंगे। चोली अटैच करने के लिए दोस्तों क्या करना है, ये देखिए ये इस तरह से दो पार्ट्स हैं। एक पार्ट्स को आपने इस तरह से इसको बिछा लेना है और ये है इसके चोली का पीछे वाला भाग, ये देखिए।
आपको पता है कि ये जो सारे के सारे कपड़े को हमने इसके चोली में अटैच करना है, ये सेंटर पॉइंट आप में आपको मिला लेना है। आपको करना क्या है, ये देखिए जितना भी ये सारा का सारा कपड़ा है इसमें आपको इस तरह से चुनट से डालनी है। ये चुनट किस तरह से डलती हैं, जिसको हम गैदर से बोलते हैं, बिल्कुल आसान है। आपको इधर से दो इंच पहले छोड़ लेना है, क्योंकि दो इंच जो है मार्जिन सिलाई में भी उसमें चला जाता है फिटिंग में। तो उसके अलावा जो चुनट से हमारी दो इंच के गैप देकर ही हमको बनानी है। आपको करना कुछ नहीं, सिर्फ आपको आधा आधा इंच की जो प्लेट्स इस तरह से डालनी है, जैसे मैंने आपको दिखा रहा हूँ एग्जाम्पल के तौर पर। और ये जो सेंटर है, ये वाला जो कट लगाया था, ये कट से कट को मिलाना है आपको इस तरीके से। दोस्तों प्लेट्स डालने के बहुत सारे तरीके हैं, मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीका बता रहा हूँ। इसमें आप चाहो तो बॉक्स प्लेट भी डाल सकते हो। बॉक्स प्लेट जो है वो दूसरे तरीके से डलती है, वो कभी मैं आपको नेक्स्ट टाइम किसी वीडियो में बता दूंगा कि बॉक्स प्लेट किस तरह से डाली जाती है। पर आज की वीडियो में मैं आपको बिल्कुल सिंपल वे बता रहा हूँ frock सूट का बनाने का। तो ये कट से कट आपका मिलना चाहिए, तभी आपको फिक्स अंदाज़ा रहेगा कि हमारा जो कपड़ा है, ये जो सारा का सारा कपड़ा है इसके अंदर कवर्ड हो रहा है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये बता दूँ मैं, दोनों तरफ से आपको दो दो इंच का गैप दे देना है, क्योंकि वो फिटिंग में चला जाता है। और इस तरह के सूट में कभी हिप्स का नाप नहीं लिया जाता, क्योंकि हिप्स ये लूज़ रहता है, इसलिए मैंने हिप्स का नाप भी नहीं लिया था। अब मैं आपको बताता हूँ किस तरह से इसमें मैं प्लेट्स लगाऊंगा। तो फ्रेंड्स देखें, ये मेरे पास चोली है और ये चोली का नीचे जो कपड़ा वो है। तो दोस्तों ये दो इंच का जो मैं निशान लगाया था, अब मैं एक ही सिलाई में दोनों ही काम करके आपको दिखा दूंगा किस तरीके से मैं इसमें प्लेट्स भी लगा रहा हूँ और किस तरीके से इसके अंदर मैं चोली भी अटैच कर देनी है। तो दोस्तों ये सिलाई आपको इस जगह तो स्टार्ट कर लेनी है और आपको दो इंच से ये जो निशान था मैंने नीचे लगाया था, आपको दो इंच से जो है ये प्लेट्स लगानी है। और प्लेट्स जो लगानी है दोस्तों, आपको छोटी छोटी प्लेट्स लगानी है। ये देखिए इतनी इतनी, लगभग आपको एक एक इंच का इसमें गैप रखना है। और प्लेट्स की जो टोटल डिस्टेंस है वो आपको जो अंदर है सिर्फ आधा इंच ही रखना है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने सिर्फ आधा इंच का कपड़ा इस तरह से उठाया है और प्लेट्स मैं लगा रहा हूँ। इसी तरह से आपको ये देखिए ये प्लेट्स जो है लगानी है। जिस तरह से हम बेल्ट लगाते हैं सलवार की, उसी तरीके से इसमें प्लेट्स में लगा रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आधी सिलाई लगभग मैंने लगा दी है और हमारा जो चोली का सेंटर ये देखिए कट आ गया है और इसका जो कट है ये वाला है, आपको दिख रहा होगा। इस कट से इस कट को मिलाना है और जिस हिसाब से प्लेट्स में डाल रहा हूँ ये बिल्कुल आसानी से इसमें मिल जाएगा। इससे क्या है कि हमारी प्लेटों की जो दूरी है बिल्कुल इक्वल एक साथ बैठ जाती है। ये देखें दोस्तों।
तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हो, अब सारा का सारा कपड़ा इस तरह से हमारा प्लेट्स डालते जाएंगे, ये कवर होता जाएगा। हमें करना कुछ नहीं, ये सारे कपड़े को केवल यहाँ जो लास्ट दो इंच तक है यहाँ तक हमने इस प्लेट्स को लगाते जाना है और आसानी से ये प्लेट्स लगाते जाएं और ये आपका इस तरह से कवर होता जाएगा। ये देखें दोस्तों, ये प्लेट्स लगाना बिल्कुल आसान है। जिस तरह से आप सलवार में प्लेट्स लगाते हो उसी तरीके से आपको इसमें भी प्लेट्स लगानी है। तो दोस्तों ये देखिए इस तरह से सारी की सारी प्लेट्स इसमें लग चुकी हैं। आपको इसका अच्छा वाला एक लुक नज़र आ रहा होगा। ये बिल्कुल आसान है। तो दोस्तों इस चीज़ का बिल्कुल भी संकोच नहीं करना। अगर आपकी कोई छोटी बड़ी प्लेट आ भी जाती है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये घेर के अंदर छुप जाती हैं। तो अगर आप सोचो नहीं मेरी प्लेट्स बराबर नहीं आ रही तो मैं पूरा उसको उधेड़ूँ, तो दोस्तों इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेन चीज़ है ये बिल्कुल कवर होना चाहिए, ऊपर वाला जो चोली का कपड़ा है नीचे के साथ कवर होना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से आप इसमें आसानी से प्लेट्स लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स ये देखिए बिल्कुल आसान तरीके से हमने ये चोली के अंदर ये नीचे वाला सारा कपड़ा कवर कर लिया है। ये प्लेट्स मैंने आपको पहले बता चुका हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि सारी प्लेट्स इक्वल ही हों, क्योंकि जब पहनने के बाद इसका जो गैदर्स होते हैं ये आपस में सारे छुप जाते हैं। तो अगर कोई प्लेट छोटी बड़ी भी आ जाए तो इसमें कोई आप बड़ा इशू नहीं होता। तो दोस्तों अक्सर हो ही जाता है, बड़े-बड़े लोगों से हो जाती है। तो दोस्तों ये इस तरह से ये जो प्लेट डालने के बाद आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये पीछे वाला पार्ट से यहाँ पर पीछे गला बनेगा। तो जिस तरीके से दोस्तों मैंने आसानी से पीछे प्लेट्स डाली हैं और एक ही सिलाई में प्लेट्स भी डल गई और चोली भी अटैच हो गई, सेम इसी तरीके से आप चाहो तो आगे वाले पार्ट्स में भी प्लेट्स और इसका ये जो डाल सकते हो, अटैच कर सकते हो। अगर आप एक साथ आपको सिलाई में नहीं लग पाती तो पहले आप प्लेट्स लगा लें, उसके बाद इस चोली को ऊपर वाले पार्ट्स को अटैच कर लें। तो दोस्तों इस तरह से अटैच करने के बाद हम आगे वाले पार्ट्स को भी अटैच कर लेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो कि ये ये आगे वाला इसका पार्ट्स है, इसमें भी मैंने प्लेट्स डाल ली हैं, प्लेट्स भी डल चुकी हैं। और इसका दोस्तों आगे का जो राउंड गला था वो भी मैंने बना लिया है, पीछे से भी गला इसका बना लिया है, शोल्डर पे सिलाई भी मैंने इसमें लगा ली है। अब दोस्तों मैंने आपको गले की वीडियो इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। जो हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं उन्हें तो पता है कि किस तरह से गला बनता है। जो हमारे न्यू व्यूवर्स हैं जो पहली बार हमारे चैनल पर है उनको मैं बता देता हूँ। दोस्तों मैंने हर सब्जेक्ट पर वीडियो बना रखी है और Gol Gale Ki cutting किस तरह से होती है और गोल गला कैसे बनाया जाता है, इस वीडियो का भी एक स्पेशल लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हो गोल गला कैसे बनाया जाता है। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैंने आपको गला नहीं बताया। अब दोस्तों आगे पीछे इस तरह से देखिए ये हमारा बन चुका है।
और इसका एक लुक frock वाला आ चुका है। अब दोस्तों बाजू है जो इसकी, बाजू आगे से मैंने फोल्ड कर ली है और बाजू लगाने के इस तरीके से वो बिल्कुल आसान तरीका मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, बाजू लगाने का जो फार्मूला है, बाजू को जब आप आगे से फोल्ड कर लेते हो तो बाजू लगाते समय आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि जिस तरह से आगे वाले पार्ट्स में ये देखिए दोस्तों armhole में कटिंग होती है, इस तरह बाजू में भी कटिंग होती है। तो आपको करना क्या होता है कि जिस आगे वाले दोनों पार्ट्स आपस में मिलाने चाहिए, ऐसा ना हो कि आप गलती से दूसरी वाली बाजू चढ़ा दें, जैसे ये वाली बाजू आपने इसमें लगा दी। इसमें दोस्तों क्या होता है कि जो आगे वाला पार्ट्स होता है हमेशा उसमें armhole की कटिंग होती है। जैसे कि ये देखिए, ये वाली बाजू है, इसमें आगे की तरफ कटिंग है, तो ये वाली बाजू तो इस वाले में लगेगी और ये वाली जो बाजू है दोस्तों इसमें armhole में कटिंग है और आगे वाला पार्ट हमारा ये वाला है, तो ये वाली बाजू उसमें लगेगी। ऐसा ना हो गलती से आप ये वाला बाजू इसमें लगा दें, इसमें लगा, उससे क्या फिटिंग ख़राब हो जाती है। तो बस दोस्तों बाजू लगाने के लिए करना क्या है, ये देखिए बिल्कुल बाजू में सेंटर में एक ये मैंने चौक से निशान लगा रखा है, कट भी लगा रखा है। आपको इस सिलाई कट को इस सेंटर पॉइंट से आपस में मिलाना इस तरीके से, देखिए ये मिला दिया हमने। और आपको बिल्कुल आसान तरीका दोस्तों खुली बाजू लगाने का, इसको हम बोलते हैं खुली बाजू चढ़ाना। ये देखिए ये बिल्कुल बाजू इसके बिल्कुल बराबर आएगी। आप पहले आप बाजू लगा लें, एक सिलाई लग जाएगी। और बाजू लगाने के बाद दोस्तों मैं आपको बताऊंगा किस तरह से इसकी हम फिटिंग करेंगे। तो दोस्तों ये देखिए ये बाजू जो है इसकी मैंने लगा ली है। अब दोस्तों जिस तरीके से ये बाजू मैंने लगाई है सेम उसी तरीके से आपको दूसरे वाले पार्ट में भी बाजू लगानी है। तो फ्रेंड्स देखें, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बाजू जो है किस तरीके से लगाई जाती है। ये बाजू का सेंटर पॉइंट था, सेंटर से सेंटर मैंने मिला लिया था। इसी तरह से दोस्तों जब मैंने दूसरी बाजू लगाई थी उसका भी सेंटर मिला लिया था। ये बाजू का सेंटर मिलाना ज़रूरी होता है, अगर आपको ये सेंटर नहीं मिलता तो दोस्तों बाजू में खिंचाव आता है। तो दोस्तों इस तरह से बाजू लगाने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें फिटिंग के जो निशान है किस तरह से लगाए जाते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये देखिए बाजू जब हमारी लग जाती है तो आप सूट को इस तरह से रखना है आपको। ये देखिए आगे पीछे के दोनों हिस्से आप एक साथ रख लें। और मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें ऑलरेडी जो है मैंने मार्किंग कर ली है। तो ये मार्किंग मैंने किस तरीके से करी है ये मैं आपको अभी बता देता हूँ दोस्तों, किस तरीके से इसमें मैंने मार्किंग करी है। तो क्योंकि दोस्तों आपको पता था कि जो हमारा जो हमने मेज़रमेंट लिया था तो उसमें जो अपर ब्रेस्ट का नाप था वो था पैंतीस इंच। तो एक चीज़ हमेशा याद रखें, जब भी आप सूट सिलते हो तो जो बॉडी का फिक्स नाप होता है उससे हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लूज़ लेकर चलना होता है। अगर कपड़ा थोड़ा स्ट्रेचेबल हो तो आप तीन की जगह दो इंच भी लूजिंग ले सकते हो। और तो दोस्तों इस तरीके से ये देखिए, जब सीना पैंतीस था तो पैंतीस में तीन इंच जोड़ने के बाद होता है छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस। ये देखिए अड़तीस का तो होता है उन्नीस। ये देखिए दोस्तों कि उन्नीस इंच पे मैंने निशान लगाया है, ये armhole वाली जगह से लगभग ढाई इंच नीचे। अब उसके बाद दोस्तों जो अपर ब्रेस्ट थी, जो लोअर ब्रेस्ट थी वो थी चौंतीस, चौंतीस में तीन इंच जोड़े, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, सैंतीस का आधा होता है साढ़े अट्ठारह। ये देखिए साढ़े अट्ठारह पर निशान लगा लिया। तो दोस्तों ये जो निशान है तो कुल मिला के अंदर की तरफ जा रहे हैं। इस निशान को कभी भी सीधा इस तरह से नहीं लगाया जाता, वरना इस जगह armhole पर झोल आता है। इस सब्जेक्ट पर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है स्पेशल कि armhole में झोल कैसे ठीक करें, उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी तरह से दोस्तों कमर थी, कमर थी तीस, तीस में मैंने तीन इंच ऐड करे और ये होता है तैंतीस, और तैंतीस का आधा होता है साढ़े सोलह। ये देखिए साढ़े सोलह पे मैंने फिटिंग का निशान लगा है। दोस्तों इस सब्जेक्ट पे भी हमारी एक स्पेशल वीडियो है, जो तीन इंच का जो फार्मूला है हम क्यों यूज़ करते हैं, उसका भी आपको लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अभी आपको करना क्या है, ये देखिए बाजू की आगे से जो गोलाई थी ग्यारह इंच, ग्यारह इंच पे मैंने निशान लगा रखा था और ये इस तरह से ये जो निशान है इस जगह से आपको यहाँ पर से इस जगह से जो नाप था वो साढ़े छः इंच था, ये देखिए यानी कि तेरह इंच था बाई चेप्स। तो ये सिलाई आपको यहाँ से स्टार्ट करनी है और इसके साथ मिलाते हुए आपको इसमें हिप्स का कोई नाप नहीं होता, ये सीधी नीचे तक जो इसका घेर वाली जगह है आपको सीधी सिलाई नीचे तक ले जानी है। इसमें कोई एक्स्ट्रा आपको फार्मूला यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से दोस्तों ये निशान है, अब इस निशान पर आपको सीधी एक सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई की स्टार्टिंग में ऐसे कर रहा हूँ, आपको ये चीज़ याद रखनी है, सिलाई से सिलाई मिलनी चाहिए। दोस्तों ये जो चोली वाली सिलाई है ये भी आपस में आपको मिला के ही चलनी है, वरना इसका जो लुक है ख़राब आ जाता है। अब आपको बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेनी है, इसमें कोई भी आपको एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हो कि इधर से मैंने पूरी सिलाई लगा दी थी और ये सिलाई बिल्कुल नीचे तक सीधी लगा दी थी। अब इसी तरह से ये देखो ये दूसरे वाला पार्ट्स में मैंने नीचे से इसकी सिलाई स्टार्ट की थी और उसके बाद दोस्तों ये देखिए कमर वाली शेप से अब मैं सिलाई लगाते हुए आ रहा हूँ, ये देखें।
तो इस तरह से दोस्तों जब आप दोनों तरफ एक एक सिलाई लगा लेते हो तो इसके अलावा आप चाहो तो इसमें एक सिलाई एक्स्ट्रा और लगा सकते हो। तो दोस्तों इस तरह सिलाई लगाने के बाद अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक काम बचा है, इसका जो नीचे का घेर है इसको फोल्ड करना है। घेर किस तरह से फोल्ड करना है बिल्कुल आसान है। ये, ये देखिए दोस्तों, आपको जितनी भी नीचे से फोल्डिंग करनी हो, जैसे मैंने इसमें एक इंच एक्स्ट्रा लिया था तो सिर्फ मैं एक इंच इसको फोल्ड करूँगा इस तरीके से और यहाँ से सिलाई स्टार्ट कर रहा हूँ। अब सेम आपको उसी तरीके से पूरा का पूरा घेर इसका फोल्ड कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह से जो हमारा ये frock सूट है कंप्लीट हो चुका है। नीचे इसमें मैंने सिलाई लगा ली है। हालांकि दोस्तों ये जो frock सूट मैंने बनाया है बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई एक्स्ट्रा हमने डिज़ाइन नहीं दिया, ये केवल एक बिगिनिंग के लिए मैंने आपको दिखाया है। बाकी आने वाली वीडियोज़ में दोस्तों आपको मैं नए से नए डिज़ाइन बनाने बताऊंगा, जैसे कि इसमें किस तरह से आप पोटली और नेक बना सकते हो, या फिर कुछ इस तरह के भी सूट्स होते हैं जो सामने इस पर कट होता है। तो दोस्तों डिज़ाइन की कोई कमी नहीं है, ये केवल एक बिगिनिंग के लिए मैंने आपको दिखाया है कि किस तरीके से हम frock सूट बना सकते हैं आसानी से। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.